नमस्कार दोस्तों, हमारे smart aluminium channel में आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूं Aluminium sliding door का मेजरमेंट किस तरीके से निकाला जाता है। तो दोस्तों आज मैं आपको बोर्ड पे नहीं बताऊंगा, आज मैं आपको बताऊंगा ड्राइंग पेपर पे, ठीक है। तो उस पे दोस्तों आपको काफी अच्छे से मैं समझाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों चलिए मैं समय बिल्कुल नहीं वेस्ट करूंगा, आपको ले चलता हूं अपने ड्राइंग पेज पे। उससे पहले दोस्तों मैं आप लोग को हमेशा एक ही रिक्वेस्ट करता हूं, हमारे चैनल पे आप अगर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज यार सब्सक्राइब करो। और दोस्तों आप लोग को मैं एल्यूमिनियम एंड ग्लास से रिलेटेड बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो लेके आते रहता हूँ। तो दोस्तों आज से आप लोग को डेली एक वीडियो में बनाने की कोशिश करूंगा और आपको डेली कुछ न कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करिए। तो दोस्तों चलिए ड्राइंग के चलते हैं, वहां पे मैं आपको क्लियर एकदम बताऊंगा कैसे उसका मेजरमेंट निकाला जाएगा, आपको कौन कौन सा मिडल कटिंग करना है, कितने साइज का है, दोस्तों सब कुछ बताऊंगा। चलिए दोस्तों चलते हैं ड्राइंग पेज पे।
और इसका टोटल फिटिंग दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे कौन सा इसमें बेयरिंग लगता है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से इसका बेयरिंग यहाँ पे लगता है। और इसमें कौन सा चैनल लगेगा पहले मैं आपको वो चीज़ दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपको चैनल मैं दिखा रहा हूँ इसका नाम है सोमो चैनल। तो दोस्तों इसमें तीन चार तरीके का चैनल लगता है स्लाइडिंग डोर में, जैसे कि जी चैनल हो गया, उसके बाद सोमो चैनल हो गया, और बहुत से चैनल आते हैं। बट दोस्तों नॉर्मल स्लाइडिंग डोर जो बना के लगाया जाता है जी चैनल और सोमो चैनल, ठीक है। जी चैनल में उसका फिटिंग ऑलरेडी उसमें पहले से रहता है और सोमो चैनल में उसका फिटिंग नहीं रहता है। तो जिस चैनल में फिटिंग नहीं रहता है उसका मैं आपको फिटिंग दिखा देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं इसका ये बेयरिंग है, ये सोमो चैनल में लगेगा। कौन से चैनल में लगेगा दोस्तों, ये बगल वाला आप देख सकते हैं, ये है सोमो चैनल, यही सोमो चैनल में ये बेयरिंग लगता है। अब दोस्तों का मेजरमेंट कैसे हमें लेना चाहिए, दोस्तों ये कुछ सिंपल मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं ये है हमारा कुछ सिंपल, ठीक है। इस तरीके से स्लाइडिंग डोर आपको बनाना है तो आपका मेजरमेंट कहाँ से कहाँ तक आपको लेना पड़ेगा ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब दोस्तों चलते हैं ड्राइंग पे। ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मैं ड्राइंग पे आया तो मैंने आपको इसके पहले दिखाया जो वो डोर जो है ऐसे बना हुआ था, ठीक है। आप कहीं भी मेजरमेंट लेने जाते हैं तो आपको ये जैसे ये डोर है, ये यहाँ तक पूरा इधर जाने के लिए पूरा जगह है, ओके। दोस्तों आप लोग अगर ये चीज़ नहीं समझ पाएंगे मेजरमेंट कभी नहीं निकाल पाएंगे। तो स्लाइडिंग डोर का मेजरमेंट मैं बहुत आसान तरीके में बताने की कोशिश करूँगा, आप लोग समझिए। इस इस साइड में आपका राइट हो या लेफ्ट, मान लो मैं राइट में बता रहा हूँ, राइट साइड में आपका इधर जाने के लिए पूरा जगह है, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी आपका अंदर अंदर का मेजरमेंट आएगा, जहाँ पे आप मेजरमेंट लेने गए हैं तो अंदर अंदर का दोस्तों आपको मानो यहाँ से यहाँ तक मेजरमेंट आपका कितना आया, थर्टी टू, ठीक है, बत्तीस इंच आपका चौड़ाई आया, ठीक है, जिसको हम चौड़ाई बोलते हैं। अंदर अंदर आपकी चौड़ाई हो गई। तो दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो मिडल का साइज कटेगा, ये जो बीच में हम दो पार्ट में दरवाज़ा बनाएंगे ना, ये जो बीच का हमारा पट्टी एल्युमिनियम कटेगा, ये परफेक्ट अंदर अंदर का साइज जो रहेगा उसके साइज का ये कटेगा, ठीक है। तो ये हमारा एक पीस ये कट गया, और ये नीचे का और ऊपर का कितने साइज का कटेगा दोस्तों? दोस्तों स्लाइडिंग डोर कभी भी बनाएं तो आपको पैंतालीस डिग्री में बनाना है। कितने डिग्री में? पैंतालीस डिग्री में, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे ये इस तरीके से रहेगा, ओके। तो दोस्तों इस तरीके से रहने से कोई दिक्कत दरवाजे में नहीं आता है। जो यहाँ से फिटिंग आप लाएंगे, यहाँ बांधेंगे तो साइड से एक स्क्रू मारना पड़ता है। तो कातरे में आप बनाएंगे जब पैंतालीस डिग्री में तो ही आप यहाँ पे स्क्रू मार सकते हैं, अन्यथा इसमें स्क्रू दोस्तों आप बहुत दिक्कत होता है, लगता नहीं, उसमें लकड़ा भरना पड़ता है, ठीक है। तो वो दरवाज़ा आपका अच्छा और प्रॉपर मस्त नहीं बनेगा, मतलब कुल मिला के ये डोर जो है काफ़ी दिन तक नहीं चलता है। जो पैंतालीस डिग्री में बनाते हैं वो बहुत ही अच्छा चलता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्लाइडिंग डोर का मेजरमेंट। तो आपको मैं बताया, ये मिडल का साइज जो रहेगा, अंदर अंदर का जो आपका मेजरमेंट रहेगा वो साइज का ये ये कटेगा, ठीक है। और नीचे का दोस्तों आपको क्या, नीचे में आपको क्या डालना है, नीचे के साइड में आपको कभी भी मिडल डालना है। जो चीज़ यहाँ पे लगेगा बीच में, ठीक है, बीच में दोस्तों आपको कौन सा लगाना पड़ेगा, मिडल, वही चीज़ नीचे भी लगेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों स्लाइडिंग डोर में कुछ ऐसे फिटिंग आते हैं, नहीं तो आपको you channel लगाना पड़ेगा, नीचे उसकी डट्टी लगानी पड़ती है, ठीक है, वो लंबी सी रहती है। स्लाइडिंग डोर के अंदर जो है you channel मारेंगे नीचे की साइड में तो ही वो डट्टी के अंदर, नहीं तो दरवाज़ा दोस्तों आपका अप डाउन ऐसे होएगा, मतलब आगे पीछे होने लगता है। उस तरीके से ना होने के लिए यहाँ पे आपको मिडल इस्तेमाल करना है, और मिडल लगाने के लिए आपको हाइट वाले पट्टी में बैरिंग खांचा मारना है। जैसे स्लाइडिंग विंडो में हैंडल और इंटरलॉक में मारते हैं, उस तरीके से आपको हाइट वाले में बैरिंग खांचा मार देना है, और मिडल आपको पैंतालीस डिग्री में इसको भी कटिंग करना है। ये आपका नब्बे डिग्री में कटेगा, नब्बे डिग्री में सीधा सीधा बत्तीस इंच। नीचे और ऊपर का कितना इंच कटेगा, छत्तीस इंच का, ठीक है। तो छत्तीस इंच का ये कट गया हमारा नीचे और ऊपर का, ये दो हमारा दो कटेगा और ये हमारा एक पीस कटेगा, ठीक है। तो दोस्तों अब ये जो आप नीचे मिडल लगाएंगे ये भी एक ही कटेगा, ठीक है। बट ये दो यहाँ पे मैं इसलिए लिखा हूँ क्योंकि ऊपर भी एक लगेगा ना, यहाँ पे ऊपर भी एक लगेगा, ठीक है। तो वो आपको कौन सा कटेगा, जो साइड साइड का आपका प्लेन हैंडल रहेगा वही हैंडल ऊपर भी एक लगता है। तो छत्तीस इंच का ही एक हैंडल और एक मिडल कटेगा। जो छत्तीस इंच का मिडल रहेगा वो नीचे लगेगा, जो छत्तीस इंच का हैंडल रहेगा वो ऊपर लगेगा, और बत्तीस इंच का जो रहेगा मिडल सीधा सीधा में ये जो है यहाँ पे लगेगा, ठीक है। मतलब नीचे और ऊपर का आपका पैंतालीस डिग्री में कटिंग होगा, साइड साइड का जो आपका दोनों हैंडल रहेगा वो भी पैंतालीस डिग्री में कटेगा। दोस्तों अब आप लोग को समझ गए।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं ये कौन से सेक्शन में हमें बनाना चाहिए। दोस्तों देखिए, Aluminium sliding door कभी भी आप बनवा रहे हैं तो दो इंच बाई एक इंच यहाँ पे देख देख सकते हैं दोस्तों, लिखा हूँ दो बाई एक इंच। तो कभी भी एल्युमिनियम जो सेक्शन होते हैं वो दो इंच बाई एक इंच का स्लाइडिंग डोर में इस्तेमाल करें। इससे बड़ा सेक्शन यूज कर सकते हैं, इससे छोटा सेक्शन कभी यूज ना करें, क्योंकि वो कोई मतलब नहीं होता है बना के, बहुत ही ख़राब दिखता है, बहुत हल्का रहता है। उसकी वैलिडिटी देखा जाए तो दोस्तों साल भर भी चल सकता है, दो साल भी चल सकता है, और वो इतने साल से ज़्यादा बिल्कुल नहीं चलता है। और ये दो इंच बाई एक इंच के बनाएंगे आपका पाँच सात साल कम से कम चलता है मिनिमम। और ख़राब अगर कुछ भी इसमें होता है तो ये इसका बेयरिंग होता है, बेयरिंग इसका एक बार दूसरी बार मतलब दूसरा डलवा लेंगे तो बहुत अच्छा चलेगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हाइट की। अब दोस्तों आप समझ गए, ये चौड़ाई में मैं एक बार कंफर्म कर देता हूँ, जो भी अंदर अंदर का मेजरमेंट रहेगा वही साइज का आपका मिडल कटेगा। कौन सा, बीच का मिडल, जो आपका दरवाजे का अंदर अंदर साइज रहेगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हाइट की। हाइट यहाँ से मानो, यहाँ से पूरा फुल फुल मेजरमेंट आपका यहाँ से कितना है, अस्सी इंच मान के चलो दोस्तों, अस्सी इंच, ठीक है। ये अस्सी इंच मैंने लिख दिया है। अब इसमें आपको कितना माइनस करना चाहिए ये फिटिंग के लिए और चैनल के लिए, बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों। देखिए फिटिंग और चैनल दोनों मिला के होता है दोस्तों, और नीचे थोड़ा सा एक सूत जगह रहना चाहिए चलने के लिए, कम से कम एक सूत, नहीं तो दो सूत, ठीक है। टोटल मिला के दोस्तों इसमें माइनस करना पड़ेगा आपको दो दो इंच थ्री फोर, जिसको हम बोलते हैं दो इंच छः सूता, ये हमारा माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो दो इंच थ्री फोर माइनस करने के बाद हमारा अस्सी में कितना बचा दोस्तों, सतहत्तर वन फोर, ठीक है। तो ये हमारा सतहत्तर वन फोर, सतहत्तर दो सूत, ये हमारा दो पीस कटेगा। कौन सा, ये साइड की पट्टी और ये साइड की पट्टी, ठीक है दोस्तों। ये हमारा हाइट में माइनस होके कट गया। अब दोस्तों इसमें और एक रीजन रहता है, क्या इसमें जी चैनल लगाएंगे या सोमो चैनल लगाएंगे, दोनों चैनल में इतना ही माइनस होता है। हाँ दोस्तों ये बिल्कुल सही है, इतना ही माइनस होता है, आधा एक सूत का डिफरेंट रहता है, बट दोनों में इतना ही माइनस करेंगे तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। अब और एक बात इसमें और रहती है दोस्तों, अगर आप ऊपर की साइड में सोमो चैनल लगा रहे हैं तो आपको पाइप डालना ही पड़ेगा, ठीक है। जो एल्युमिनियम का पाइप रहेगा डेढ़ इंच बाई एक इंच का भी आप डाल सकते हैं, दो इंच बाई एक इंच का भी डाल सकते हैं। मतलब जो भी पाइप यहाँ पे आप यूज करेंगे ऊपर की साइड में, जैसे डेढ़ इंच बाई दो इंच का यूज कर सकते हैं, डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच का यूज कर सकते हैं, जो भी पाइप आप उसका यूज करेंगे उसका अलग से माइनस आपको इसमें करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे यहाँ से यहाँ तक मेजरमेंट आपका अस्सी है, तो आप पाइप जो भी डालते हो उसका भी इसमें ऐड होके माइनस होएगा, मैं ऐड करके माइनस नहीं बताया हूँ, ठीक है। तो दोस्तों इस हिसाब से आप अपने हिसाब से माइनस करिए और मेजरमेंट अच्छे से निकालिए। अब दूसरी बात ये कर लेते हैं दोस्तों, जो स्लाइडिंग दरवाजे में लॉक लगता है दोस्तों, देखिए ऊपर की साइड में आप एक अगर पाइप डालते हैं तो एक साइड में भी आपको डालना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। लॉक लगाने के लिए पाइप डालना पड़ेगा। तो पाइप डालने के बाद आपको लॉक दरवाजे में खांचा मारना है, कौन सा लॉक लगेगा दोस्तों, इसमें पॉपट लॉक लगता है, ठीक है, जो थोड़ा सा टेढ़ा सा रहता है लॉक रहता है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। ये मानो अपना लॉक हो गया, यहाँ पे मैं देखिए बनाया भी हूँ। तो दोस्तों आप आप लोग समझ गए कैसे इसका लॉक लगाना है। लॉक के लिए इसमें आपको कौन सा लॉक लगाएंगे मैं ये भी बता दे रहा हूँ। चालीस एम एम का वो चौड़ाई रहता है और लंबाई उसकी दोस्तों पचहत्तर एम एम की रहेगी, ठीक है। इसमें आपको पोपट लॉक लगाना है, डेट लॉक नहीं लगाना दोस्तों। डेट लॉक जो है एकदम सीधा सीधा निकलता है, चाबी से ऐंठेंगे वो एकदम सीधा निकलता है, ठीक है, इस तरीके से एकदम सीधा निकलेगा। तो ये इसमें पाइप में जो है नहीं लग पाएगा, क्यों? स्लाइडिंग जब सीधा लॉक रहेगा तो स्लाइडिंग घसकाएंगे तो उसमें से पाइप में से निकल जाएगा, और जब टेढ़ा वाला लॉक रहेगा तो चाबी घुमाएंगे लॉक करेंगे तो ये निकलेगा नहीं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों आपका आपके मन में कोई भी सवाल हो, क्वेश्चन हो, आप मुझे कमेंट जरूर करिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दे रखा हूँ दोस्तों अपने Instagram का, ठीक है, आप वहाँ पे जाके फॉलो करिए, वहाँ से मुझे बात कर सकते हैं। और अबाउट सेक्शन में दोस्तों मेरा मोबाइल नंबर हमेशा रहता है, आप लोग कॉल कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। अगर जो भी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं उनके लिए दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूं भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। एल्युमिनियम एंड ग्लास से रिलेटेड मैं वीडियोस बनाता रहता हूं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।